आप सभी को राम राम, स्वागत है। एक और फिल्म आ रही है गांधी वर्सेस गोडसे या गोडसे वर्सेस गांधी, व्हाटएवर, एक युद्ध। उसका टीज़र आया था, टीज़र में लोगों ने कहा था कि आप इसका रिव्यू करिए, रिएक्शन दीजिए, लेकिन मैं टीज़र देख के समझ गया था कि किस तरह की फिल्म होने वाली है। और ट्रेलर देख के ये एकदम कंफर्म हो गया है कि ये फिल्म आप पठान का चाहे बॉयकॉट करें ना करें, आप पठान को चाहे विरोध करें ना करें, आप उसे देखें ना देखें, ये आपकी पर्सनल राय है, लेकिन इस फिल्म का बॉयकॉट, इस फिल्म का विरोध ज़रूर होना चाहिए। यह आप सभी को गिफ्ट है वामपंथियों की तरफ से। देखिए, कश्मीर फाइल आई, हिट हुई, बॉक्स ऑफिस पर धूम मचाए, थिएटर से उतर चुकी है। अभी तक वामपंथी, लेफ्टिस्ट, कम्युनिस्ट जो हैं वो उसे उसका विरोध करते हैं। वैक्सीन पर एक फिल्म आने वाली है, दिल्ली फाइल्स पर एक फिल्म आने वाली है, उसका अभी से अभी से विरोध शुरू हो गया है। लेकिन इस फिल्म को लेकर किसी भी वामपंथी ने, किसी भी लेफ्टिस्ट ने, किसी भी पत्रकार ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है। तो आप इसका मैसेज, हिडन मैसेज जो है वो समझ जाइए कि ये फिल्म आपके लिए नहीं है। ट्रेलर देखने के बाद एक बात समझ में आई कि ये एक युद्ध है गांधी और गोडसे का, ठीक है, लेकिन कहीं पर भी गोडसे के एंगल को नहीं दिखाया गया है। हर जगह पूरे ट्रेलर में 70-80% समय जो है वो गांधी को दिया गया है और उसकी विचारधाराओं को ही आगे रखा गया है। ये हमारे भाई हैं, ये हमारे भाई हैं, मैं ऐसा कर लूँगा, मैं वैसा कर लूँगा। आप गोडसे तो एक दिन में बन सकते हैं, लेकिन गांधी नहीं बन सकते। ये गांधी कैसा है जो देश को आज़ाद कराना चाहता है, लेकिन जो हमारे ऊपर सर पे बैठे हैं, जिनके हम गुलाम हैं, उन्हीं की कारों में, उन्हीं की लग्जरी कारों में, महंगी महंगी कारों में घूमते हैं। गांधी ने ये कहा था कि मैं अपने तन पर उतना ही ज़रूरत का कपड़ा पहनूंगा जितना ज़रूरत हो, ठीक है, वेरी नाइस, गुड। क्योंकि हमारे देश में कपड़े की कमी है, लोगों के पास पहनने के लिए कपड़ा नहीं है, लेकिन हमारे पास चलने के लिए गाड़ियां भी तो नहीं थी, बेसिक सुविधाएं नहीं थी, पीने के लिए पानी नहीं था, रहने के लिए घर नहीं था, अनाज प्रॉपर नहीं उग रहा था, अकाल पड़ रहा था, दंगे हो रहे थे, लोग एक दूसरे से लड़ रहे थे। तब तो गांधी ने ऐसा कुछ नहीं किया। आप फिर भी उन्हीं महंगी गाड़ियों में घूम रहे हैं जो आप पर राज कर रहे हैं, जो आप पे शासन कर रहे हैं, जो आप पे शोषण कर रहे हैं, जो आपके देश को बांट रहे हैं। ये जो डबल स्टैंडर्ड है ये फिल्म में कहीं नहीं दिखाया गया है, बहुत छोटी सी चीज़ है ये। और अब जब लेफ्टिस्टों ने, वामपंथियों ने, कम्युनिस्टों ने इस फिल्म का विरोध नहीं किया है तो ये क्लियर मैसेज है, बिल्कुल क्लियर मैसेज है। कोई बेवकूफ़ भी समझ सकता है कि एक प्रोपेगेंडा फिल्म है, क्योंकि राजकुमार संतोषी जाने जाते हैं इस तरह की फिल्मों के लिए। आप चाहे उनकी लज्जा देख लीजिए, चाहे हल्ला बोल देख लीजिए, उनकी जो लेजेंड्स ऑफ भगत सिंह है मैंने अपने बचपन में देखी थी और वो मेरी फिल्म फेवरेट थी। भगत सिंह मेरे हमेशा से हीरो रहे हैं, तो वो फिल्म मेरी फेवरेट थी क्योंकि उसमें एक लहर आई थी भगत सिंह पर फिल्मों की। तो उसमें से जो राजकुमार संतोषी ने the legends of Bhagat Singh बनाई थी वो उस फिल्म ने पागल कर दिया था। उसका जो आखिरी सॉन्ग है, जो आखिरी दस मिनट मेरा रंग दे बसंती चोला, वो इस उम्र में भी, इतना मेच्योर होने के बाद भी, इतना बड़ा होने के बाद भी वो आंखों में आंसू लाता है वो गाना, वो सीन, वो सीक्वेंस, वो लास्ट के जो सीन है।
उस तरह से उन्होंने वो फिल्म बनाई थी। लेकिन उसके बाद ये कोई दूध के धुले नहीं है संतोषी साहब, और इस फिल्म के ट्रेलर से, इस फिल्म के डायलॉग से ये पता लग जाता है। गोडसे एक दिन में बन सकते हैं लेकिन गांधी नहीं बन सकते। दूसरा, भीमराव अंबेडकर का जो कैरेक्टर कर रहे हैं वो कहते हैं कि सारी धर्म की किताबों को जला देना चाहिए और संविधान को मानना चाहिए। संविधान को मानना चाहिए, नो डाउट मानना चाहिए, लेकिन हम अपने पूर्वजों को, हम अपने दाद बाप दादाओं को छोड़ दें और पड़ोसी के नालायक निकम्मे बेवकूफ़ नाकारा बाप को हम अपना बाप कैसे मान लें। फिल्म की कहानी यह है कि गोडसे जो हैं असैसिनेशन करना चाहते हैं गांधी का, गांधी पे गोलियां चलाते हैं लेकिन गांधी बच जाते हैं और उसके बाद वो उनसे जेल में मिलने जाते हैं। तो वहां पे फिर इन दोनों की डिबेट होती है, कौन सही है कौन गलत है। आप देखिए कि उसमें कि ये डायलॉग है इतनी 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 सरलता से, इतना इजी वे में उसको बोल दिया गया है। अब गोडसे तुमने सही किया है या गलत, तुम्हें गर्व होगा या शर्म, ये तो आने वाली पीढ़ियां बताएगी। यानी आने वाली पीढ़ियां कौन? इस समय की पीढ़ियां। तो अब उस तरह से गांधी को महान बनाने की कोशिश करी गई है। हत्या किसी भी तरह से सही विकल्प नहीं है किसी भी चीज़ का, जीव हत्या नहीं होनी चाहिए, यही हिंदू धर्म जो है वो, सनातन धर्म जो है वो सिखाता है। लेकिन ये था मेरा Trailer reaction Gandhi versus Godse का। एक बार फिर से मैं ये कहना चाहूँगा कि आप पठान फिल्म जैसी फिल्मों को छोड़ दीजिए, उनके हाल पे मूर्ख अपनी मौत खुद मर जाएगा। लेकिन ये जो फिल्म है इसको बॉयकॉट करना बहुत ज़रूरी है, इसके विरोध में खड़ा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये किसी भी तरह से आपकी भलाई नहीं करने वाली फिल्म है, ये उल्टा आपका मजाक उड़ाने वाली चीज़ें हैं। ये था मेरा Trailer Reaction. आप सभी को राम राम।